सबको लग रहा था कि तेहरान जो जो जॉन अबराम की फिल्म है वो पोस्पॉन हुई है और उसका रिलीज डेट चेंज हुआ है चेंज हुआ है उसका लेकिन मैं पहले से बोल रहा थे कि यह नहीं होने वाला है दूसरी फिल्म होगी वो पक्का और देख लो यह कंफम हुआ जॉन अबराम निकिल अडवानी जी स्टूडियोज कोलिबरेट फॉर वेदा फिर्स्ट लुक पोस्टर आउट रिलीज डेट अनौंस्मेंट जॉन अबराम एंड डिरेक्टर निकिल अडवानी रीउनाइट आफ्टर बटला हाउस अपने देख यूगी फिल्म वेदा ए निकिल अडवानी का है इसमें शर्वरी है चलो जॉब मिल गई शर्वरी को बाइदवे बहुत से फिल्मों में वो स्ट्रगली कर रही है तो फाइनली उसको जॉब सॉरी फिल्म में काम भी मिल गया मतलब अब इशेक बैनर जी उसमें He is so talented no doubt produced by जी स्टूडियोज मोनिशा अडवानी मदू भोजवानी जॉन अबराम ओ प्रोडूस बाइज बाइज अबराम अलसो को प्रोडूस बाइज मिनाक्षिदास रिटन बाइज असी मरोरा पोस्टर से तो भाई डेफिनेटली ऐसा लग रहा है कि फिल्म में दम होगा और भाई सिंपल बात है बाटला उस के बाद ये लोग आये मतलब भाई you can say that maybe हो सकता है कि based on true story है और देखो जॉन आबराम पठान का success no doubt पर वो भी credit उसको नहीं मिला भाई जो मिलना चाहिए था डेफिनेटली उसका जो काम था बहुत से लोगों को पसंद आया था इन फैक टॉप पे आया था पसंद लेकिन उसको वो credit नहीं मिला जो मिलना चाहिए था ऐसा मुझे लगता है personally but overall उसके साथ ही आप ये कह सकते हो कि उससे पहले उसकी बहुत सी फिल्में अच्छी नहीं गई थी पर हाँ ये भी एकी सत्य में हो जायते पार्ट वन मैं पार्ट टू की नहीं बात कर रहा हूँ पार्ट वन और बाट लाउस ये फिल्में बहले क्लैश में थी फिर भी इन्होंने अच्छा खासा बिजनेस किया ता अपने दम पे so आंट पठांट तो आपको पता ह पती है उसके बाद तेहरान जो फिल्म आने वाली है और उसके बाद आ रही है वेदा तो अच्छा फिल्म हो अच्छी फिल्म्स है मतलब जान हो ब्रागों के पास so उम्मीद करता हूँ कि मज़ा है ये फिल्म भी अच्छी करें चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आपको उम अमीद है इस फिल्म से कमेंट में बताइए